नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर एक बार फिर से। और कैरेबियन प्रीमियर लीग की धमाकेदार शुरुआत हो चुकी है और एक बेहतरीन प्रेडिक्शन के साथ हमने भी अपना श्री गणेश कर लिया है। मैं हूं अभिमन्यु सर का मैनेजर और इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं मैच नंबर थ्री और मैच नंबर फोर का प्रेडिक्शन। तो दोस्तों, मैच नंबर थ्री होने वाला है Trinbago Knight Riders versus Saint Kitts और ये मैच खेला जाना है एक सितंबर को सुबह के साढ़े चार बजे अकॉर्डिंग टू इंडियन टाइम। असल में इस दिन दो मैच खेले जाने हैं, तो जो दूसरा मैच होगा Antigua versus Barbados Royals, इसका प्रेडिक्शन भी आपको इसी वीडियो में हम देने वाले हैं। तो चलिए पहले चलते हैं दिन के पहले मैच की तरफ, जिसका वेन्यू रहेगा वार्नर पार्क, जो कि सेंट किट्स का होम ग्राउंड है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि इस वेन्यू के स्टेट्स क्या कहते हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ मैच खेले गए हैं अस्सी, जिनमें से छत्तीस मैच पहले बैटिंग वाली टीम और 43 मैच चेजिंग टीम ने जीते हैं। और यहाँ खेले गए पिछले तीन मुकाबलों की अगर हम बात करें तो ये तीनों ही मैच पिछले साल की कैरेबियन प्रीमियर लीग के मैचेस हैं, जहां पर 27 अगस्त को भी दो मुकाबले खेले गए थे, जिसमें से एक मैच में सेंट किट्स ने टारगेट दिया था 179 का और ट्रिनबैगो ने उसको हासिल कर लिया था, छह विकेट से मैच जीता था। इसी दिन के दूसरे मैच में गुयाना ने 210 रन बनाए थे और जमैका की टीम एक सौ छिहत्तर पर ऑल आउट हो गई थी। इसके बाद अगले दिन अट्ठाईस अगस्त को जो मैच हुआ था, इसमें सेंट किट्स ने 198 का अच्छा खासा टारगेट दिया था, लेकिन बारबाडोस की टीम ने इसे आराम से हासिल कर लिया था, छह विकेट से मैच जीता था। इसके अलावा अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पर स्पिनर्स को कुल विकेट मिले हैं तिरपन और पेसर्स को यहाँ अस्सी विकेट आज तक मिल पाए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं इस ग्राउंड का एवरेज स्कोर एक सौ छियासठ रन का है, हाईएस्ट दो सौ छप्पन रन है और लोवेस्ट सिर्फ अस्सी रन का है। इसके अलावा अगर यहाँ के स्कोरिंग पैटर्न पर आप नजर डालें तो डेढ़ सौ से नीचे यहाँ पर चौबीस बार स्कोर बना है, डेढ़ सौ से एक सौ उनसठ सबसे ज्यादा यानी कि अट्ठाईस बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ उनासी ग्यारह बार और एक सौ नब्बे के ऊपर का स्कोर सत्रह बार यहाँ पर देखने को मिला है। चलिए अब देख लेते हैं दोनों के हेड टू हेड आंकड़े क्या कहते हैं। तो कुल मिलाकर आज तक दोनों टीम्स के बीच दस मैचेस हुए हैं, जिसमें से सात जीते हैं ट्रिनबैगो ने और सिर्फ तीन मैच जीत पाई है सेंट किट्स की टीम, यानी कि सेंट किट्स थोड़ी सी पीछे है ट्रिनबैगो से नंबर ऑफ मैचेस विन के मामले में। वहीं अगर हम दोनों टीम्स के अपने अपने पिछले पांच मुकाबलों की बात करें तो पिछले पांच में से ट्रिनबैगो ने जीते हैं तीन मैच और सेंट किट्स अपने पिछले पांच में से दो मैच जीत कर आई है। तो यहां भी ट्रिनबैगो की टीम एक कदम आगे है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम देख लेते हैं दोनों ही टीम्स के खिलाड़ियों को एक नजर में। तो सबसे पहले ये रही आपके सामने playing eleven of Trinbago Knight Riders. तो यहां पर आपको दिखाई देने वाले हैं Sunil Narine, Jason Roy, Keacy Carty, Nicholas Pooran, Tim David, Kieron Pollard, Andre Russell, Dwayne Bravo, Akeal Hosein, Waqar Salamkheil और जेडन सील्स। भाई कुछ खिलाड़ी तो यहाँ पर बहुत ही तगड़े दिखाई दे रहे हैं, तो एक काम करते हैं, इनमें से कुछ प्लेयर्स पर हम नजर डाल ही लेते हैं जो इस मैच में कड़े साबित हो सकते हैं। तो सबसे पहले आते हैं सुनील नारायण। तो जी ये खिलाड़ी की मैं जितनी तारीफ करूं उतनी कम है। भले ही आप यहाँ पर देखेंगे कि पिछले पांच फिगर्स कुछ अच्छे दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन इस खिलाड़ी पर बिल्कुल भरोसा रखना ही पड़ेगा। ऊपर से अच्छी बात यह भी है कि ऑलराउंडर होने के नाते ये हमारी बैटिंग और बॉलिंग दोनों में ही कॉन्ट्रीब्यूशन देते हैं। ऐसे में ये खिलाड़ी टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, लेके चलिए। अगले आते हैं जेसन रॉय। जेसन रॉय खुद टी के एक बहुत ही greatest player of all time रहे हैं। एक से बढ़कर एक ताबड़तोड़ धमाकेदार पारियां देखने को मिली हैं इनकी तरफ से, और यही कहते हैं इनके पिछले आंकड़े भी। अगर आप देखें तो 18 बॉल में 26, बावन में उन-, अगर आप देखें तो 18 में 26, बावन में उनहत्तर, ऐसे कुछ स्कोर्स इन्होंने बनाए हैं। स्ट्राइक रेट इनका हमेशा हाई होता है, तो इस खिलाड़ी को भी आप बिल्कुल स्टार लगा के रखिएगा। अगले आते हैं निकोलस पूरन। अब इनकी तो मुझे शायद कोई तारीफ करने की जरूरत ही नहीं। इनके लिए भले ही द हंड्रेड मैन्स लीग शुरू में बेकार जा रही थी, लेकिन अचानक से फिर उन्होंने जो कमबैक किया, इसके बाद पीछे मुड़ के बिल्कुल नहीं देखा। One of the best player of West Indies team for all time, इसलिए इनको भी आप स्टार लगाकर टीम में बिल्कुल रखे रहिए। अगले हैं टिम डेविड, जिनका अभी वक्त थोड़ा सा बुरा चल रहा है। रिसेंट सीरीज में हमने देखा कि कुछ खास इनकी तरफ से देखने को नहीं मिल पा रहा है। वर्ल्ड कप में भी इनका बल्ला कुछ खास नहीं चल पाया, बट काबिलियत है तो बहुत ज्यादा नहीं पर थोड़ी बहुत उम्मीद आप इनसे भी कर सकते हैं इस मैच के लिए। इसके बाद आते हैं कायरन पोलार्ड। तो ये उन खिलाड़ियों में से हैं जो कितने भी मैचेस में आउट ऑफ फॉर्म चलते रहे, बट अचानक से किसी मैच में इनका कमबैक देखने को मिल जाता है। इसके अलावा ये ऑलराउंडर हैं तो दोनों जगह ये अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। बैटिंग में रिसेंटली एक पारी इन्होंने बहुत शानदार खेली थी, तेईस बॉल में पैंतालीस बनाए थे द हंड्रेड मैंस लीग में, तो इन पर आप फिफ्टी फिफ्टी भरोसा कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं आंद्रे रसल। तो जो मैंने इनके बारे में कहा वही मैं आंद्रे रसल के लिए भी कहूंगा, क्योंकि सेम पैटर्न को फॉलो करने वाले ये सब खिलाड़ी हैं। इसके बाद इन्हीं की लिस्ट में शामिल हो जाते हैं ड्वेन ब्रेवो। तो बिल्कुल सिमिलर पैटर्न पर चल रहे हैं ये सबके सब। इनकी फॉर्म भी फिलहाल एक जैसी है, इनके लक्षण भी एक जैसे हैं और ये तीनों ही टीम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके बाद आते हैं अकील हुसैन, और इनके फिगर्स बताते हैं कि अभी इनका वक्त बहुत ही शानदार चल रहा है। नहीं, वैसे भी ये बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन फिलहाल पिछले पांच मुकाबलों में नौ विकेट ले चुके हैं। हर मैच में इकोनॉमी इनकी बहुत अच्छी है, तो इन पर तो भरोसा करना बनता है। तो ये थी टीम Trinbago Knight Riders. आगे चलते हैं, बात करेंगे सेंट किट्स की टीम के बारे में। तो यहाँ आते हैं एविन लुइस। तो यहाँ आपको प्लेयर्स दिखाई देंगे Evin Lewis, Andre Fletcher, Rilee Rossouw, Kyle Mayers, Tristan Stubbs, Sikandar Raza, Sherfane Rutherford, Odean Smith, Dominic Drakes, Anrich Nortje और एशमिड नेड। अब देख लेते हैं कि इनमें से वो खिलाड़ी कौन से होने वाले हैं जिनकी वजह से मैच पर फर्क पड़ सकता है। दोस्तों, सेंट किट्स की टीम अपना एक मैच खेल चुकी है एंटीगुआ के साथ, तो जितने भी प्लेयर्स का आप सबसे लास्ट परफॉर्मेंस जो देखेंगे ये उसी मैच का है। तो बात करते हैं एविन लुइस की, जो टीम के कप्तान है। तो पिछले वीडियो में हमने इन पर भरोसा जताया था और इन्होंने उसे सही साबित किया भी। चौबीस बॉल में उनतीस की पारी इन्होंने अपनी टीम के लिए खेली, जो कि टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इनिंग हो जाती है। और वैसा ही कमाल देखने को मिला था आंद्रे फ्लेचर की तरफ से। जी हाँ, दोनों ही खिलाड़ी अपने पिछले दो मैचों से कुछ खास नहीं कर पा रहे थे, लेकिन इस लीग की शुरुआत इन्होंने धांसू कर डाली है, तो इन दोनों पर आप भरोसा रखिए और रखिए अगले मैच में भी इनको। इसके बाद आते हैं राइली रूसो। तो पिछला मैच भले ही इनके लिए कुछ खास नहीं रहा, ये शून्य पर आउट होकर चलते बने, लेकिन इस वजह से इनकी काबिलियत पर कोई शक मैं नहीं करने वाला, आप भी नहीं कर सकते, क्योंकि खिलाड़ी बहुत बड़ा है। पिछली पांच छह पारियों में दो सेंचुरीज ये लगा चुके हैं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक अपने लिए चांस देख रहे होंगे और हम उम्मीद करते हैं कि इस मैच में इनका कमबैक आपको देखने को मिल सकता है। इसके बाद आते हैं Kyle Mayers, the hero of the last match. ये पिछले मैच में मैन ऑफ द मैच साबित हुए थे क्योंकि इनकी जो पारी थी 24 बॉल में उनतालीस इन्होंने बेशकीमती अपनी टीम के लिए बनाए थे। तो ये बताने की जरूरत है ही नहीं कि इसको अगले मैच में आपको टीम में लेना है कि नहीं। जी हाँ, बिल्कुल इनको रख के चलिए। इसके बाद अगले खिलाड़ी आते हैं त्रिस्टन स्टब्स। तो इनके लिए भी पिछला मैच कुछ खास नहीं रहा, सिर्फ दो रन के स्कोर पर आउट हो गए, सात बॉल खेलकर गए और स्प्रिंजर की बॉल पर रोशन प्राइमस को कैच दे बैठे। बट इनके लिए भी यही कहूंगा, एक मैच से इनकी काबिलियत पर कोई शक नहीं, ये खिलाड़ी बहुत टैलेंटेड है और बहुत जरूरी है टीम के लिए। इसके बाद आते हैं शरफेन रदरफोर्ड। तो इनको पिछला मैच खेलने का मौका नहीं मिल पाया, बट हो सकता है कि इस मैच में ये हमें देखने को मिले। तो ये भी एक बहुत अच्छे ऑलराउंडर हैं वेस्ट इंडीज के, तो ये टीम को दोनों जगह पर कोई ना कोई अच्छा कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। इसके बाद आते हैं ओडियन स्मिथ। तारीफ करनी होगी इनकी भी, पिछले मैच में जो इन्होंने पारी खेली थी 19 बॉल में 27 बनाए थे, क्योंकि हमने इनको पिछली वीडियो में थोड़ा सा अंडर एस्टिमेट कर दिया था। और अक्सर ऐसा होता है दोस्तों, किसी खिलाड़ी को हम अंडर एस्टिमेट कर देते हैं तो वो अगले मैच में अच्छा खेल जाता है। तो अब आप इनको टीम में ले लीजिए। इसके बाद आते हैं एनरिक नॉर्किया। तो इनकी तरफ से भी एक एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिली, पिछले मैच में चार ओवर में उनतीस इन्होंने दिए, एक सफलता इनको मिली, बट इससे बेटर ये कर सकते हैं, उम्मीद हम इनसे करेंगे। तो भाइयों ये थी team Saint Kitts and Nevis Patriots. अब सभी खिलाड़ियों को अच्छी तरह से देखने के बाद, ऑब्जर्व करने के बाद हम चलते हैं इस मैच के प्रिडिक्शन की तरफ। तो according to Abhimanyu sir and his work, एक बार फिर से हमारा सपोर्ट रहने वाला है सेंट किट्स की टीम के साथ, क्योंकि team as compare to Trinbago थोड़ी सी दमदार दिखाई दे रही है। कई सारे खिलाड़ी अच्छे फॉर्म में हैं, जो नहीं थे वो फॉर्म में वापस आ रहे हैं, इसीलिए हमारा सपोर्ट रहने वाला है सेंट किट्स के साथ। इसके अलावा इस प्रिडिक्शन में अगर कोई भी ऊंच नीच होती है, कोई भी इसमें गुंजाइश होती है, तो मैं आपसे कहूंगा हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो वहां आपको हमारा लेटेस्ट प्रेडिक्शन मिलेगा दोस्तों। मैच के दौरान आपको वहां एक्टिव बने रहना है। चलिए चलते हैं अगले मैच की तरफ। तो दोस्तों अगला मैच जो खेला जाएगा एंटीगुआ और बारबाडोस रॉयल्स के बीच। इन दोनों में से भी एंटीगुआ की टीम अपना एक मैच खेल चुकी है ये वीडियो बनाने तक। तो ये इस लीग का चौथा मुकाबला है जो एक सितंबर को ही खेला जाएगा इंडियन टाइम के मुताबिक शाम को साढ़े सात बजे। जिस वेन्यू पर यह मैच खेला जाना है सर विवियन रिचर्ड्स स्टेडियम, जो कि एंटीगुआ का होम ग्राउंड है। जी हाँ, एंटीगुआ लगातार तीसरा मैच अपने होम ग्राउंड पर यह खेल रही है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इस ग्राउंड पर स्टेट्स क्या कहते हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ मैच खेले गए हैं पंद्रह, जिनमें से पहले बैटिंग वाली टीम जीती है सात मैच और चेजिंग टीम जीती है आठ मैच। इसके अलावा यहाँ होने वाले पिछले तीन मुकाबलों पर अगर हम नजर डालें तो दो मैच आपको दिखेंगे वर्ल्ड कप के, और ये वाला जो मैच अब भी जस्ट खेला है एंटीगुआ की टीम ने सेंट किट्स के साथ। तो बाईस जून को जो मैच हुआ था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच, जहां इंडिया ने एक सौ संतानवे का टारगेट दिया था और ऑस्ट्रेलिया ये मैच हार गई थी। इसके बाद चौबीस जून को वेस्ट इंडीज ने भी एक सौ पैंतीस बनाए थे, ऑस्ट्रेलिया को एक सौ छत्तीस का टारगेट दिया, लेकिन ऑस्ट्रेलिया यहां भी हार गई थी। फिर इसी लीग में जो मैच हुआ है तीस अगस्त को Antigua Falcons और सेंट किट्स के बीच, यहां पर टारगेट था एक सौ चौसठ का, जिसे सेंट किट्स ने बना तो लिया था लेकिन नौ विकेट खो दिए थे। तो अगर आप यहां देखें कि स्पिनर्स को मिले हैं कुल सैंतीस विकेट और पेसर्स को छियासठ विकेट, यानी कि पेसर्स यहां पर स्पिनर से ज्यादा सक्सेसफुल हैं इस ग्राउंड पर। चलिए और देख लेते हैं इस ग्राउंड के बारे में। यहाँ का स्कोरिंग पैटर्न कहता है कि डेढ़ सौ से नीचे नौ बार रन बने हैं, डेढ़ सौ से एक सौ उनसठ दो बार, एक सौ सत्तर से एक सौ उन्यासी एक बार और एक सौ नब्बे के ऊपर भी दो बार स्कोर बना है। इसके अलावा यहाँ का एवरेज स्कोर एक सौ तैंतीस रन है, हाईएस्ट एक है और लोवेस्ट स्कोर सैंतालीस रनों का है। चलिए अब देख लेते हैं दोनों टीम्स के बीच हेड टू हेड आंकड़े। तो जैसे कि हमने आपको पिछले दो वीडियोस में बताया, एंटीगुआ की टीम इस साल पहली बार उतरी है ग्राउंड पर, इसीलिए अभी तक किसी भी टीम से उसका कोई मैच नहीं हुआ है, बस एक मैच खेला है St Kitts के साथ। तो बारबाडोस के साथ अभी तक इनका कोई मुकाबला नहीं, इसीलिए हेड टू हेड आंकड़े यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो हम देख लेते हैं कि एंटीगुआ ने अपना इकलौता मैच जो खेला था इस लीग में, पहला मैच वो हार गए थे और बारबाडोस अपने पिछले पांच में से चार मुकाबले हार कर आई है। ये चारों पिछले साल के आंकड़े हैं दोस्तों, तो काफी इंटरेस्टिंग होगा देखना दोनों टीम्स को एक साथ। अब देख लेते हैं दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन। तो सबसे पहले एंटीगुआ की टीम देख लेते हैं। तो यहाँ आपको दिखाई देंगे Fakhar Zaman, Brandon King, Jamar Hamilton, Teddy Bishop, Justin Greaves, Azmatullah Omarzai, Imad Wasim, Roshan Primus, Fabian Allen, Hayden Walsh and Mohammad Amir. अब इनमें से कुछ चुनिंदा खिलाड़ियों की बात कर लेते हैं जो की प्लेयर साबित हो सकते हैं इस मैच में। तो सबसे पहले आते हैं फखर जमान। हमने कहा था आपसे कि भले ही इनके आंकड़े अच्छे नजर नहीं आ रहे, लेकिन इस लीग की शुरुआत धांसू कर सकते हैं और इन्होंने कर दी है। पहले मुकाबले में इन्होंने बत्तीस बॉल में तैंतालीस रन बनाए, एक जबरदस्त शुरुआत दी टीम को। एक बार फिर से कहूंगा, ये खिलाड़ी टीम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इनको आप टीम में बनाए रखिए। अगले आते हैं जेवल एंड्रयू। तो लीग शुरू होने के पहले बहुत तारीफ की गई थी इस खिलाड़ी की, जिसे देखो इसकी तारीफ कर रहा था। नया खिलाड़ी है लेकिन बहुत टैलेंटेड खिलाड़ी है और ये चीज इन्होंने साबित कर दी है पहले ही मैच में। तीस बॉल में पचास रन बनाकर सबका ध्यान अपनी तरफ खींच लिया है। मेरी नजर में ये खिलाड़ी इस मैच में बहुत अच्छा खेला है। इसके बाद आते हैं क्रिस ग्रीन, जो फिलहाल के लिए इस टीम की कप्तानी कर रहे हैं क्योंकि टीम के मेन कैप्टन चोटिल हो चुके हैं, तो इनको बैटिंग का चांस नहीं मिल पाया क्योंकि टीम ने जो भी स्कोर बनाया था वो सिर्फ चार पांच विकेट के नुकसान पर बनाया था। तो इनके वही फिगर्स हैं जो पिछले वीडियो में आपको हमने बताए थे। बैटिंग में इनकी तरफ से कुछ इंपैक्टफुल पारियां दिखाई दी हैं, जिस वजह से इन पर भरोसा हमारा बढ़ जाता है और भाई बॉलिंग भी कर सकता है, इस वजह से इनकी टीम में इंपॉर्टेंस भी काफी ज्यादा बढ़ जाती है। इसके बाद अगले हैं रोशन प्राइमस। इनके साथ भी वही, इनको बैटिंग का चांस नहीं मिल पाया पिछले मैच में, तो काफी इंटरेस्टिंग होगा जब भी ये बैटिंग पर आएंगे, ये देखने लायक चीज होगी क्योंकि ये वैसे खिलाड़ी हैं जो या तो इस तरफ या उस तरफ, ये ऑडियंस को बोर नहीं करने वाले। फिलहाल तो इनको आप टीम में रखे रहिए, मौका आने दीजिए। अगले खिलाड़ी की बात करेंगे इमाद वसीम। एवरेज प्लेयर इनको मैं कहूंगा टीम के लिए। बैटिंग का चांस इनको भी नहीं मिला, लेकिन बॉलिंग में इन्होंने चार ओवर में इकतीस रन दिए, एक विकेट लिया। वही इनका जो स्टाइल है, बहुत महंगे साबित नहीं हुए लेकिन कुछ खास साबित भी नहीं हो पाए, बट फाइनली आप इनको टीम में लेकर चल सकते हैं फिलहाल के लिए। अगले खिलाड़ी आते हैं फेबियन एलन। तो पिछले मैच में इन्होंने भी जबरदस्त पारी की थी, पारी का एंड इन्होंने ही किया था असल में। सत्रह बॉल में चौबीस रन इन्होंने बनाए। नतीजा, इस खिलाड़ी को आपको बिल्कुल रखना होगा टीम में। इसके बाद आते हैं हेडन वॉल्श। तो इन्हें पिछले मैच में खेलने का चांस नहीं मिल पाया, हो सकता है इस मैच में ये हमें दिखाई दे, तो इनके लिए तो थोड़ा सा वेट करना होगा, पहला मैच देखना होगा कैसी शुरुआत करते हैं इस लीग की, तब तक इनके बारे में कुछ नहीं कहूंगा मैं। अगले आते हैं मोहम्मद आमिर। उम्मीदें थोड़ी ज्यादा थी लेकिन बॉलिंग में उतने अच्छे साबित हो नहीं पाए और अपने ही वतन के दूसरे खिलाड़ी के बराबर यानी कि चार ओवर में इकतीस रन देकर एक विकेट इन्होंने हासिल किया। बट कोई ना, आप इनसे उम्मीदें कर सकते हैं इस मैच के लिए भी। तो दोस्तों ये थी टीम एंटीगुआ। अब नजर डालते हैं बारबाडोस रॉयल्स की टीम पर। यहाँ आपको देखेंगे Quinton de Kock, Rahkeem Cornwall, Alick Athanaze, Rovman Powell, David Miller, Kadeem Allen, Nyeem Young, Jason Holder, Keshav Maharaj, Maheesh Theekshana, Obed McCoy.
आप देख लेते हैं इनमें से वो खिलाड़ी कौन से होंगे जो खतरनाक साबित हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्विंटन डिकॉक की। ऑल टाइम बेहतरीन खिलाड़ी साउथ अफ्रीका के। रिसेंट मैचेस पर भी अगर आप नजर डालें तो 33 बॉल में बासठ, उन्नीस में 26 की पारियां इन्होंने खेली हैं। अब ये खेली होती है या नहीं खेली होती, बट इस लीग में आप इन पर भरोसा अभी कर सकते हैं इस मैच के लिए। इसके बाद आगे का हाल पता चलेगा। इसके बाद आते हैं रकीम कॉर्नवॉल। तो बढ़िया हैवी पर्सनैलिटी का खिलाड़ी है भाई, दिखाई देता है आपको। एक अच्छे ऑलराउंडर ये हुआ करते हैं, लेकिन इनका कोई बहुत ज्यादा रिकॉर्ड हमारे पास अवेलेबल नहीं था। बट इनके खेले गए पिछले पांच छह मैचेस के आंकड़े हमारे पास यहाँ मौजूद हैं, जहां से हम ये ऑब्जर्व करते हैं कि इस खिलाड़ी में भी दमखम है। 20 बॉल में इकतालीस की पारी इनकी यही बयां करती है, इसीलिए थोड़ी बहुत उम्मीद आप इनसे कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं एलिक अथनेस। तो फिलहाल वेस्ट इंडीज की जो साउथ अफ्रीका से सीरीज हुई थी उसमें इन्होंने कुछ दो पारियां ये बढ़िया खेली थी। इसके बाद भले ही एक रन पर आउट हो गए थे, लेकिन यहां से अब इन पर भरोसा जताया जा सकता है, क्योंकि इनकी पिछली पांच में से ये तीन पारियां तो मुझे बिल्कुल सफल दिखाई देती हैं, तो इस खिलाड़ी पर आप भरोसा कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं रोमैन पॉवेल। तो ये भी वही खिलाड़ी हैं जो कभी फॉर्म में हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, कभी भी फॉर्म में आ जाते हैं। पिछली चार पांच पारियों पर अगर आप नजर डालें तो 22 बॉल में 35, 27 में 45 ऐसी पारियां भी दिखती हैं और एक रन पर भी आउट हुए हैं, सात रन पर भी आउट हुए हैं, यानी कि अनप्रिडिक्टेबल प्लेयर है, कुछ भी हो सकता है, आप इनको टीम में रख लीजिए भाई। इसके बाद अगले आते हैं डेविड मिलर, जो कि साउथ अफ्रीका के स्टार प्लेयर हैं। फिलहाल पिछले तीन मैच से बल्ला खामोश बैठा हुआ है, लेकिन मैं तो बिल्कुल भरोसा रखूंगा, मिलर तो मिलर है। लीग के शुरुआती मैच में भी धांसू खेल सकते हैं ये, इन पर कोई शक मेरी तरफ से और आपकी तरफ से भी शायद ना हो, रख लीजिए टीम में। अगले आते हैं महीश तीक्ष्णा, श्रीलंका के बेहतरीन गेंदबाज हैं ये। लंका प्रीमियर लीग में भी इनकी तरफ से कई जादू देखने को मिले थे, तो बॉलिंग के लिहाज से टीम के लिए ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं, इनको भी आप इस मैच में लेके चलिए। इसके बाद आते हैं केशव महाराज। इनकी तो जितनी तारीफें की जाएं उतनी ही कम है। कोई सी भी लीग हो, भाई ने अपना जलवा पूरा पूरा दिखाया है। विकेट टेकिंग तो है ही, इसके अलावा ये काफी ज्यादा इकोनॉमिकली बढ़िया गेंदबाज साबित होते आए हैं, इसलिए इनको टीम में रहना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। आखिरी खिलाड़ी आते हैं ओबिड मकॉय। तो ये पिछले पांच छह मैचेस से काफी एवरेज खिलाड़ी साबित हो रहे हैं, कुछ बहुत बड़ा कारनामा देखने को नहीं मिल पाया है, बस इकलौता मैच जिसमें चार ओवर में चौदह देकर इन्होंने तीन विकेट लिए थे। बाकी पिछले तीन मुकाबलों में एक भी सफलता इनको नहीं मिल पाई है। देखना होगा कैसे करेंगे इस लीग की शुरुआत। तो दोस्तों ये थी टीम बारबाडोस रॉयल्स। आगे चलते हैं। अब सभी चीजें ऑब्जर्व करने के बाद, पूरा हिसाब किताब देखने के बाद हम चलते हैं हमारे इस वीडियो के प्रेडिक्शन की तरफ। तो according to Abhimanyu sir and his work, इस मैच में हमारा सपोर्ट रहने वाला है एंटीगुआ की टीम्स के साथ, यानी कि फाल्कन्स के साथ। जी हाँ, नई नवेली टीम है, अभी तक अपना जीत का खाता नहीं खोल पाई है, लेकिन कुछ बारीक पॉइंट्स को ऑब्जर्व करने के बाद अभिमन्यु सर ने यह बताया है कि इस बार हम सपोर्ट करना चाहेंगे एंटीगुआ एंड बरबूडा फाल्कन्स की टीम को। इसके अलावा प्रेडिक्शन में कोई भी फेरबदल होती है दोस्तों तो फिर से आपको बता रहा हूं, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और मैच के दौरान वहां पर एक्टिव भी बने रहिएगा। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बहुत जल्द मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.